बिस्मिल्लाइ रख्मानी रहीम डियर स्टुडेंट्स असलाम अलेकुम आज हम लैंड रेविन्यू एक्ट नाइनटीन सिक्टी सेवन के चैप्टर नमबर अलेवन और उसके टॉपिक पार्टिशन को डिसकस करेंगे यह पार्टिशन जो है लैंड रेविन्यू एक्ट का बहुत ही एहम हिस्सा है यह डेली लाइफ में आम हलात में आप सब का इससे वास्ता पड़ेगा इसलिए आप इसे पूरी तबज्जों से सुनेंगे और इसमें भरपूर हिस्सा भी लेंगे हम देखते हैं कि जमीन के मुक्तलिफ मालिकान होते हैं आपने अक्सर इदर उदर देखा होगा अपने अजीजों में या मुम्किन है कि आपकी अपनी जमीन हो या आपने सुना होगा या सुन रखा होगा कि एक जमीन के मुक्तलिफ मालिकान होते हैं मिसाल के तोर पर एक आदमी के नाम से प्रॉप्टी है तो जब मुश्तरका खेवट में अलाद को आएगी तो वो एक ही खेवट के मुश्तरका खातेदार बन जाएंगे मिसाल ये है कि मिसाल के तोर पर हम छे भेहन बाई हैं तो वाली साब के जो नाम जमीन थी अब उनके गुजर जाने के बाद वो जमीन जो है वो अब बच्चों में तक्सीम होनी थी अब वो तमाम बच्चे उस मुश्तरका खेवट में बराबर के हिसेदार हैं तो जब बराबर के हिसेदар हैं तो वो सब एक ही केवरे के मुच्तरका खातेदार कहलते हैं और मुच्तरका खातेदार हैं तो उन में जमीन को तकसीम किये जाने की जुरूरत भी होती है और ये तकसीम पार्टिशन कहलती है बात बहुत साधसी है बस आपकी थोड़ी सी तवज्जो चाहिए और इन्शालाँ उमीद करूंगा ये लेक्चर आपके लिए बहुत फुरूटफुल होगा हमने बात की पार्टिशन के उपर अब ये पार्टिशन कैसे होती है तो इसका सबसे असान तरीका तो ये है कि हम बहमी रजामंदी से कर लेते हैं पार्टिशन तो जब हम बहमी रजामंदी के साथ पार्टिशन कर लेते हैं तो हमें किसी भी अदालती कारवाई की जरूरत नहीं पड़ती और जब हमें अदालती कारवाई की जूर्थ नहीं पड़ेगी तो क्या होगा सिम्पल तरीके से इसको हम असानी के साथ रेविनिय ओफिसर के सामने जाकर कनुफरम कर लेते हैं और ये सेक्शन 147 में भी वाजिया कर दिया गया है यानि इसकी तक्सीम के दो ही तरीके हैं एक बहमी रजामंदी के साथ तक्सीम कर ली जाए या कोई भी पार्टी तक्सीम की दर्खास दे दे नमबर एक पर क्या बताया कि बहमी रजामंदी के साथ तक्सीम कर ली जाती है या कोई भी पार्टी तक्सीम की दर्खास दे दे कि अब हम इसको सेक्शन वाइज देखेंगे कि ये दर्खास आखिर कौन दे सकता है या किसको दी जा सकती है ये दर्खास और ये दर्खास कैसे प्रोसीड होगी सवाल उठता है ना कि ये दर्खास कौन दे सकता है किसको दी जा सकती है और ये दर्खास का जो तरीके कार होगा वो क्या होगा कैसे प्रोसीड होगी अगर दर्खास देते वक्त कोई मसाइल पेश आ जाए तो उस मसाइल का हल कैसे डुंडा जाएगा और फिर दर्खास के बाद नोटिस किया जाएगा किस तरह किया जाएगा किसको किया जाएगा नोटिस की एहमियत क्या होगी और इस दर्खास के दायर होने से लेकर दर्खास के डिस्पोजल होने तक तमाम मामलात आज हम इस लेक्चर में देखेंगे और इस लेक्चर में डिसकस करेंगे वो कौन से मामलात हैं जो दर्खास के दायर होने से लेकर दर्खास के डिस्पोजल होने तक तमाम तर मामलात इंशाला आज हम डिसकस करेंगे तो अब हम इसको section wise देखते हैं कि किस तरह ये जो partition है इसको हम एक दर्खास के जरीए इसकी तक्सीम को असान बना सकते हैं या अगर हमें कोई मसाइल पेश आ सकता है तो उससे कैसे बचा जा सकते हैं तो डियर स्टुडेंट्स चैप्टर जो है 11 उसका टापिक है पार्टिशन और यह इसे रेलिवेंट जो परोवियन है वो है 135 से लेकर 150 तक यह इसको डील करेगा तो आएए हम सबसे पहले देखते हैं section 35 section 135 में वो कहता है कि application for partition तक्सीम के लिए अगर कोई दर्खास देगा तो कैसे उसको entertain किया जाएगा तो point 1 में वो बताता है कि any joint owner of land may apply to a revenue officer for partition of his share in the land if अब इसमें यही कहा जा रहा है कि हर हिसादार यानि मुश्तरका खातेदार तो वो अपने हिस्से की तक्सीम के लिए दर्खास दे सकता है कोई हिसादार है मुश्तरका खेवर्ट में तो वो अपनी तक्सीम करवाना चाहता है अपने हिस्से की तो वो दर्खास दे सकता है उसका right है अब सवाल ये उड़ता है कि वो दर्खास किसको दी जाएगी तो ये दर्खास जो है वो अपने हिस्से की तक्सीम के लिए जो देगा वो रेविन्य ओफिसर को दी जाती है अब इसकी एक छोटी सी मिसाल ले ले बसलाँ अगर एक घर है दस मरले का और उसमें छे लोग बराबर के हिस्सेदार है तो अब अगर उन में से कोई अपने हिस्से की तक्सीम करवाना चाता है तो वो रेविन्य ओफिसर को दर्खास दे सकता है अब इसके पॉइंट ए में आते हैं हम पॉइंट ए में वो ये कहना चाता है At the date of the application Me, share is recorded under chapter 6 as belonging to him यानि अब पॉइंट ए में सिर्फ यही बता रहा है कि उसका जितना हिस्सा बनता है under chapter 6 के तहत उसको तक्सीम कर दिया जाएगा अब ये chapter 6 क्या है तो बचो chapter 6 जो है वो record से relevant है यानि कि अगर उसका record ही नहीं है तो उसको तक्सीम कैसे किया जाएगा तक्सीम करने के लिए जरूरी है कि वो उस जमीन का मालिक होना चाहिए या उसके पास कोई दस्ताविजात हो जिससे ये साबित होता है कि ये फलाफला जमी का इतने हिसेदार का मालिक है तो इस सब को देखने के लिए जरूरी है कि चप्टर 6 को मदे नज़र रखा जाएगा फिर ही उसकी तकसीम उसकी असानी बनाएगी उसके लिए जब तायन किया जाएगा तो वो कानूनी तोर पर देखा जाएगा कि उस जमीन पर मालिक भी है तो रिकार्ड देखकर उसका फैसला कर दिया जाएगा अब हम आते हैं पॉइंट B की तरफ पॉइंट B में वो कहता है His right to the share has been established by a degree which is still subsisting at the date और अब पॉइंट B में क्या कहता है He is right to share यानि उसके हक का जो तायन है वो डिक्री से होगा जो सबस्टेन कर रही है या वैलिड है अब इसको अगर मजीद असान लफ़ों में देखें तो इसके पास जो डिक्री है वो इसके हक का तायन करेगी या तो रिकार्ड तायन करेगा अगर रिकार्ड उसके पास नहीं है तो डिक्री की जोर्थ पड़ेगी और अगर रिकार्ड मजूद है पर डिक्री की जोर्थ नहीं है पर रिकार्ड में तो उसका हक का तायन आल रेडी हो चुका है तो अगर डिक्री उसके फेवर में हो जाती है यानि एदालत ने करार दे दिया है कि इतना हिससा इसका बनता है तो जब इसकी फेवर में डिक्री आ जाती है तो इससे भी हिससे का तायन हो जाता है अब साफ लफजों में उसने बता दिया कि अगर या तो उसके पास record मुझूद हो या फिर उसके पास degree मुझूद हो बस Point C में वो कहता है A written acknowledgement of that right has been executed by all person interested in the admission or denial thereof Point C में simple वो कहता है कि admission या denial है या admission है जितने भी लोग या इनकार करें या इकरार करें तो इन सब ने तहरीरी तोर पर acknowledge कर लिया है तसलीम कर लिया है कि ये फला फला का हिस्सा है बगएरा बगएरा तो तब भी उसका अतायन कर लिया जाएगा अब तीन पॉइंट्स हमने अभी तक डिसकस किये हैं और इन तीन पॉइंट्स को अगर दुबारा से हम साफ तीन लफजों में देखें सबसे पहले तो यह है कि दरखास किसको दी जाएगी पॉइंट बन में बता दिया गया जी वो रेविनी ओफिसर को दी जाएगी पॉइंट टू में बताया गया कि एड़ डेट ओफ अप्लिकेशन में शेर रिकॉर्ड इंटर चैप्टर तीन कि जब उसका तायन किया जाएगा तो चैप्टर 6 को मदे नजर रखा जाएगा चैप्टर 6 क्या है वो बताता है कि उसका रिकॉर्ड क्या है आया उसके रिकॉर्ड में वो जिस हिस्से का वो कलेम कर रहा है जितने हिस्से को वो कलेम कर रहा है आया वो उसके हिस्से में आती है या वो उसका मालिक तो है नहीं फरॉड कर रा है तो इस फरॉड से बचने के लिए क्या देखा जाता है चैप्टर 6 को मदे रिज़ रखा जाता है ताके record कर देखे उसके हिस्से का तायन असानी से किया जा सके और point B में वो कहता है कि उसके हिस्से का कायन कर लिया जाएगा अब पॉइंट C में हमने देखा simple वो यही कहता है या तो वो लोग denial करेंगे या admission करेंगे इंकार करते हैं या इकरार करते हैं कि इन सब ने तहरीरी तोर पर acknowledge कर लिया हो कि यह फला का हिस्सा है और फला फला इस हिस्से का इतना हिस्सेदार बनता है तो डियर स्टूडेंट्स सेक्शन 135 में बस यही तीन मोटी बाते थी जो मैं आप से discuss कर चुका हूं कि application जब दे दी जाती है तो किन तीन बातों का खया लखा जाता है अब हम आते हैं next section की तरफ next section है 136 अब 136 जो section है partition का वो restriction and limitation है on partition यानी तक्सीम की हदूद और ममनुआत अब यह restriction और limitation जो लफज है यही बताएगा कि वो कौन सी चीज़ है जो partition करने से मना करेगी और limitation बताएगा कि कौन से ऐसी चीज़ है जो तक्सीम करने को महदूद कर देगी बस साधा यह बात आप दिमाग में बठा लें कि वो कौन सी चीज़ होगी जो partition करने से मना करेगी या कौन सी ऐसी चीज़ है जो अक्सीम करने से partition करने से महदूद करती है आईए आप हम इस सेक्शन को मुलाइजा फरमाते हैं नौट विस्टेंडिंग दपरोवियन अफ दी सेक्शन वन थर्टी फाइव बावा जो दिसके सेक्शन फर्टीस में जो कुछ भी लिखा जाएगा जो कुछ भी लिखा जाएगा या लिखा गया है उसको मते नजर नहीं रखा जाएगा इन दो बातों को सामनी रखे नमबर एक क्या है प्लेस ऑफ वर्शिप और ब्रॉल ग्राउंड गांड्स हैं दिन दा कॉमन बिफोर पार्टिशन शेल कॉंटीनिव टूबी फो एल्ट अफर दा पार्टिशन आपटिशन अफ एन्य फॉलिविंग प्रॉपर्टी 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 नेमली अब हमने देखा था कि सेक्शन एक्सव वन थर्टी फाइव में कि सबसे पहले कि वो रेविनिय ओफिसर को दर्खास देगा उसके बाद उसका रिकॉर्ड देकर उसके हिसे का ताइन कर दिये जाएगा अब 136 में उसने कहा था कि या तो तेहरी तोर पर उसको इक्रार कर लिये जाएगा या इंकार जाएगा पहला फला हिसा फला की ख़रियत है अब वह 136 में यह कहता है कि इस पॉइंट को भी सामने रखा जाएगा 135 जो उसने स्टार्ट में कहा था कि notwithstanding the provian of section 135 बवजुद इसके कि section 135 में जो कुछ भी लिखा गया था अब इस point A में वो ये कहना चाहता है कि मसाजिद और कबुरुस्तान यहां लव्ज जो इस्तमाल हुए है broil grounds बोलते हैं कबुरुस्तान को और यह कबुरुस्तान definitely जहां लोग दफन किये जाते हैं तो point A में इस बात को वाजिया कर दिया गया है कि मसाजिद और कबुरुस्तान जो तकसीम से पहले मुश्तरका थे वो तकसीम के बाद भी मुश्तरिक रहेंगे मिसाल के तोर पर इसकी मिसाल छोटी सी सुना देता हूँ है इसकी मिसाल तो यह है कि अब गाओं में एक ही कबुरुस्तान है अब गाओं के तमाम लोग उसी कबुरुस्तान में अपने अपने प्यारों को दफन करते थे अब वो तक्सीम कर लिया जाए अगर उसको तो मसल्ह ये पैदा होगा कि अब वो दफनाएंगे कहा या एक मसाजिद है मसजिद है उस गाओं में पूरे गाओं के लोग उसी में नमाज पढ़ने आते हैं अब बहुत सारे जो नमाज अदा कर रहे हैं तो वहां तश्रीफ लादे हैं आप उनको रोका नहीं जाएगा तक्सीम के बाद कि भाई आप नमाज यहां नहीं पढ़ सकते तो तक्सीम के बाद भी यह हक मुश्तरिक ही रहेगा बस सिंपल यह बताया गया है पॉइंट ए को फिर से क्लियर करता हूँ पॉइंट ए में यह बताया गया है कि ऐसी जमीन की तक्सीम नहीं होगी जो कबरुस्तान हो या मसाजित हो यानि कि बहुत सारे लोगों के जो मफाद है वो उनसे जुड़े हो अब नमाज है सबने पढ़नी है ऐसा नहीं होगा कि आपने उसकी तक्सीम करवा दी आप वो राइडा कुसे छीन लेंगे नहीं सेक्शन 136 जो है वो इस बात की पाबंद करता है इस बात का पाबंद करता है कि ऐसी जमीन की तक्सीम नहीं की जाएगी जिससे बहुत सारे लोगों का मुश्तर का मफाद जुड़ा हुआ हो अप पॉइंट बी की तरफ आते है पॉइंट बी है एनी इंबैंक्मेंट वाटर और वाटर कोर्स वेल और टैंक वेल और टैंक एन्ड एनी लेंड और विच दाप्लाई ओवाटर तो एनी सच वर्क में डिपेंड अब प्रॉप्टी की तक्सीम कैसे की जाएगी जो नीचे बता रही है वो ये है कि सबसे पहले वो पॉइंट ए में कहते है कि जिस जमीन में कोई वाटर टैंक बना हुआ हो कोई इमेंक्मेंट बनाई के ही हो यानि के पानी के किनारे बनाये जाएं पानी को जमा करने के कोई जराय कोई तरीका बनाया जाए पहले क्या होता था खड़ा मार लिया जाता था या बहुत बड़ा टोया होता था उसमें पानी जमा हो जाता था तो उसे क्या कहा जाता है embankment यानि के पानी को जखीरा कर लिया जाए या water supply को निजाम अगर कोई है तो वो introduce अगर करवा दिया किया है तो तब भी उसको तक्सीम नहीं किया जाएगा महदूत या restate कर दिया जाएगा अब any grazing ground है grazing ground जहां जानवर चारा चरते हैं अब simple बता दिया कि कोई भी जमीन जो grazing ground हो यानि कोई भी जगा जहां जानवर चरते हो अब point three में वो क्या कहता है point three में वो ये कहता है any land which is occupied occupied बोलते है कबजा करने को, तहवील में लेने को as the side of a town or village may be refused if in the opinion of the revenue officer the partition of such property is likely to cause inconvenience to the co-share or other person directly or indirectly interested therein or to diminish the utility thereof to those person अब अगर हम इस point three को साधे लफजों में लें तो वो ये कहना चाहता है कि revenue officer की जो राय में वो जगा थी गाउं में वो fixed कर दी जाती है यानि occupied कर दी गई है इसी तरह की जमीन हिस्सादारों के लिए जो मसाइल पैदा कर रही थी और बाकी लोग जिनका directly और indirectly इसमें मफाद है ना सिरफ मुश्रिक मालिकान का बलके वो लोग भी जो इसमें कुछ directly और indirectly कोई मफाद रखते हैं तो ये इस तरह की तक्सीम उनके लिए मसाइल पैदा करती है या यूं कहा जाए कि इसमें जो अफादा यानि मफाद है इनको खत्म करती है अब इस पॉइंट को सादा से लफाज में अगर मैं बताऊं समप करके तो ये जितनी भी जमीनात इस किसम की हैं जिसमें मसाजिद है, कबरुस्तान है, चरागाएं है किसी गाओं के लिए उकोपाइड हो गई है तो ऐसी जमीनात को अगर तक्सीम कर लिया जाए तो वो सिर्फ मसाइल पैदा करती है शेर होल्डर के लिए को ओनर के लिए जिनका डिरेक्टली और इंडिरेक्टली कोई मफाद जुड़ा हुआ है अब इनको इनको इनकिन्वीनियन्ट कर देती है और उनका जो मफाद है उसको हमेशा के लिए खत्म कर देती है अब हम सेक्शन 137 की तरफ बढ़ेंगे सेक्शन 137 में वो क्या कहता है नोटीस ओफ एप्लिकेशन फार पार्टिशन तक्सीम की जो दर्खास है उसका नोटीस कैसे दिया जाएगा सिम्पल सी बात है दे रैविन्य ओफिसर ओन रिसीविंग दे अप्लिकेशन अडर सेक्शन 135 शेल प्यारे बच्चो अभी सेक्शन में वो पहले ही बता चुक है सेक्शन 137 तक्सीम की जो दर्खास उसका नोटीस कैसे दिया जाएगा वो तरीके कार बताएगा अब इस सेक्शन में यही बताया जा रहा है कि जब भी इस किसम की कोई दर्खास आएगी तो इसका नोटीस जारी किया जाएगा और हेरिंग यानि समात के लिए कोई एक तरीक फिक्स कर दिजाएगी आप फर्ज कर लें कि एक जमीन का एह इसादार है और इस हिसे की तक्सीम के लिए जाता है तो इस जमीन के बाकी जितने भी हिसेदार होंगे उनको भी नोटीस कर दिया जाएगा कि भई फला फला तारी को आपने सब निकठे होना है और इस जमीन की तक्सीम के लिए आपको बुलवाया गया है कहीं ऐसा नहों कि जो दर्खास दे रहा है उसका रायटी ना बनता हो वो क्या करें जी फ्रोडलेंटली बारो बार वो काम करवा ले लेकिन कानून क्या कहता है जी कानून कहता है कि सब को नोटिस किया जाएगा ताके सब को ये पता चल सके कि जमीन की तक्सीम का काम शुरू हो गया है या होने जा रहा है तो वो सब को आगा करने के लिए इस प्रोसिस के तहत वो आगे बढ़ता है अगर ये रज़ामंदी भी है अगर फार एजेंपल वो रज़ामंदी के साथ भी ये काम करते हैं तो तब भी इसके हिस्से का तायन करने के लिए जरूरी है कि तमाम तर हिस्सादारान को हेरिंग के लिए बुला लिया जाता है अपॉइंट A में देखिए इस पॉइंट में वो ये बताना चाहता है कि ये नोटिस उन लोगों को भी किया जाएगा जो उन में को शेयर होल्डर हैं लेकिन उनको एप्लिकेशन में फरीक नहीं बनाया गया यानि के वो हिस्सादार तो हैं लेकिन उनको दर्खास में फरीक नहीं बनाया गया लेकिन उनको भी नोटिस जाएगा अपॉइंट B देखिए इफ ही तिंक फिट अगर वो मुनासिब समझता है कास नोटिस टू बी सर्व और प्रोक्लेम्ट का मतलब होता है एलानियां एलान कर देना फार्टा इंफोर्मेशन ऑफ एनी अधर परसन हॉम ही में दीम तो बी डिरेक्टली और इंडिरेक्टली ट्रस्टेट इन अप्लिकेशन अब क्या है जी सेक्शन 137 बता रहा है अपने क्लोज बी में कि अगर वो मुनासिब समझे तो वो इस नोटिस को इस तरहां भी सर्व कर सकता है कि इसका वो पहले एलान करवा दे यानि एलाने आम करवा दे ताकि इस से जो डिरेक्ट और इंडिरेक्ट मुतासरीन हैं उनको भी पता चल जाए अब अगर साधर लफजों में फिर ये बात की जाए तो अगर वो मुनासिब समझेगा तो वो इसकी तशहीर भी कर देगा इस सेक्शन 137 में हमने सिर्फ तीन बातें देखी हैं हम अगर इन तीन इंग्रीडियन्स को निकाल कर बाहिर रख दें तो मैं समझता हूं कि ये सेक्शन अपनी सेंस खुद समझा देगा पहले हमने बात की कि सेक्शन 137 की तक्सीम जो है उसका नोटिस कैसे दिया जाएगा डेफिनेटली जब कोई दर्खाद दी जाती है तो उसकी नोटिस के लिए हेरिंग के लिए उनको बिलवाया जाता है उसके लिए एक तारीख मुकरर की जाती है ताके वो इस तारीख पर हासी होकर वो अपने अपने रिकोर्ड बियाल करवास के उसके बाद पॉइंट अ में बताया था धा कि यह नोटिस उनको भी दिया जाएगा जो co share या holder में उनको application में फरीक नहीं बनाया गया हो तो उनको भी notice किया जाएगा और point B में वो simple यह बताता है कि अगर वो मुनासिब समझे तो इसका notice इस तरहां भी सर्फ कर सकता है कि उसका एलान करवा दे यानि एलाने आम कर दे तो तब भी इसको directly और indirectly जो मुतासरी रहां को पता चल जाता है यहनि के साथ लफजों में वो मुनासिब अगर समझता तो इसकी तशहीर भी करवाएगा तो dear students आज जो हमने section discuss किये हैं वो section 135, 136 और 137 यह तीन section जो आज हमने discuss किये हैं अमीद करता हूँ कि यह आप जहनेशीन अच्छे से करेंगे अब बच्चो बात यहां पैदा होती है कि यह जो section हम बढ़ रहे हैं partition का इससे हमें फाइदा क्या होगा देखो बच्चो बींग का lawyer अगर आप practice करना चाहते हैं बले वसीबल की हो फोजदारी की हो अचानक आपके family member में या कोई case या कोई friend या कोई रिष्टेदार या कोई महलादार उसमें वह सिंपल आप से यह discuss कर लेता है कि यार मेरा फला फला मस रहा है इसको जरा लुक अफ्टर करिएगा तो आपका जवास क्या होगा आप कहेंगे जी नहीं जी नहीं यह तो मुझे पता ही नहीं मुझे तो सिर्फ यही सेक्शन आते हैं यही फोजदारी के मैं मामलात में सीनियर हूं ठीक है अपनी एक पहश होना चाहिए ताकि बरवक्त वो उस मालूमात को बुरुह कार लाकर वो अपनी जिन्दकी को और आसान बना ले अब यह वह मैटर है देखो कदल हर फैमिली में नहीं होते हैं यह दुश्मनिया होंगी आपके पास केस आएगा तो लेकिन फैमिली में इस किसम केस वहर दूस ही आप सिर्फ थोड़ी से तवज्यों दे लें और इसको बात को हमेशा के लिए माइन में बठा लें कि आखिर पार्टिशन करने के लिए किन बातों को खातिर में लाना जुरूरी है इसके दो ही तरीके बता चुका हूँ एक तो यह है कि वो रजामंदी के साथ अगर यह क हमें जी नहीं आप सादासे लकोते हैं वा आपको बेवकूफ रनाने की कोशिष करते हैं जी अब यहोगा वह एतने पैसे लगएंगे उतने पैसे लगेंगे जबके वह आप ही की जमीन होती हैं और आपी को मसायल में बेज रही होते हैं तो इनकैन सैझार में जेह महीं कर तो इन्शाला कभी भी आप मार नहीं खाते कि किसी भी partition का काम आगर आजाए आपको तो आप खुश असलूपी के साथ और फुल ट्रेंडिंग के साथ आप इस काम को सरणजाम दे सकेंगे और इसकी practice भी सासाथ कीजिएगा आप section को लिखा करें फिर देखा करें किस section के तहत हम application दे सकते हैं और किस section के तहत notice किया जाएगा और किस section के तहत restriction लगती है लिमिटेशन लगती है तो बच्चों जब आप section को इस तरह से याद करना शुरू करेंगे तो कब भी आप भूल ली सकेंगे लेकिन अफसोस यह है कि आप रटे लगा लेते हैं कि अच्छा जी फिलांस section में यह है ऐसे ना किया कीजिए आप यह देखा करें कि किस section को किस के तहत लिया जाता है अब दरखास अगर देना चाहता है तो 135 के तहत देगा अब अगर आप section तो produce कर रहे है 135 लेकिन आप यही बात ही वहां से चुपा लिया है या निकाल दी है तो section ने तो अपनी sense खो दिया है तो इसी तरह बच्छो section की sense को बहाल रखने के लिए उसकी ingredient बना लिया करें और जब आप ingredient बना लेंगे तो हो ही नहीं सकता कि section आपको अच्छे से जहन शीन हो तो याद करने का तरीका भी प्रूटफुल होगी खुदा हफीस